Hi guys, welcome back to my channel. Guys, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि अगर आपके बालों की लेंथ इंक्रीज़ नहीं हो रही है, न्यू हेयर ग्रोथ नहीं हो रही है, हेयर फॉल की प्रॉब्लम अगर आपको बहुत ज़्यादा हो रही है, तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ ऐसे मास्क की वीडियो शेयर करूंगी जिसके रेगुलर यूज़ से आपकी ये सभी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी, आपके बालों की लेंथ भी इंक्रीज़ होगी, हेयर फॉल की प्रॉब्लम भी ख़त्म होगी और न्यू हेयर ग्रोथ भी होगी। काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिव, काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग ये वाला हेयर मास्क है। तो चलिए गाइस, बिना टाइम वेस्ट के मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आपको इस हेयर पैक को बनाना कैसे है, इस हेयर मास्क मास्क को आपको यूज़ कैसे करना है। तो चलिए गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। तो गाइस, इस मास्क को बनाने के लिए आपको चाहिए red onion and aloe vera. Aloe vera तो आजकल हर कोई अपने घर में उगाता है और जो Onion हमने लेने हैं वो बिल्कुल रेड वाले लेने हैं, जिनका कलर बिल्कुल रेड हो, वाइट वाले नहीं लेने हैं, क्योंकि रेड वाले में ज़्यादा असर होगा और उसमें रस भी ज़्यादा निकलेगा। आप इसे Onion gel, हमने एक तरह की ना Onion gel बनानी है क्योंकि हमने इसमें aloevera gel का यूज़ करना है। मैंने यहाँ पर फ्रेश एलोवेरा लिया। अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा नहीं है तो आप पतंजलि की एलोवेरा ले सकते हैं या फिर कोई भी aloevera gel का यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले मैंने प्याज को काट लिया, आप देख सकते हैं बिल्कुल रेड वाले प्याज हैं। अगर आपके पास घर पर ये वाले प्याज नहीं है तो आप दूसरे भी यूज़ कर सकते हैं। एलोवेरा को मैंने इस तरह से काट लिया है, इसकी जितनी भी जेल है वो मुझे निकाल लेनी है और मुझे एक इसका ना एक जेल की तरह पेस्ट तैयार करनी है जिसका मैं यूज़ करूँगी। अगर आप इसका रेगुलर यूज़ करेंगे ना तो आपको इतने अच्छे वाले रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे, क्योंकि प्याज और एलोवेरा दोनों ही हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, बहुत ही ज़्यादा इनसे आपको अच्छा वाला रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। आप इन्हें रेगुलर यूज़ करके देखिए, एक से डेढ़ महीना आप इसे रेगुलर यूज़ कर लीजिए। जब भी आपको हेयर वॉश करना है उससे पहले आप इसे यूज़ कर लीजिए, आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, न्यू हेयर ग्रोथ होगी। अगर आपके बाल लंबे नहीं हो रहे हैं तो वो भी आप, आपके बालों की लेंथ भी इंक्रीज़ होगी। तो देखिए एलोवेरा मैंने सारी बीच में से निकाल लिया, जितनी भी इसकी जेल है मैंने फ्रेश एलोवेरा का यूज़ किया है। आप चाहे तो पतंजलि की एलोवेरा का भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको एलोवेरा को इस तरह से सारी उसकी जेल निकाल लेनी है। जितने आपके बालों की लेंथ है उसके अकॉर्डिंग आप यूज़ कीजिए, उतनी जेल बना लीजिए। अगर आपके बाल छोटे हैं तो थोड़ी कम क्वांटिटी लीजिए, अगर आपके बालों की लेंथ काफ़ी ज़्यादा लंबी है तो आप ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। हफ्ते में एक बार ही हमें इस मास्क का यूज़ करना है। तो देखिए प्याज को मैंने इस तरह से कद्दूकस कर लिया और इसके बाद मुझे इसका सारा रस निकाल लेना है। मैंने यहाँ पर दो छोटे प्याज लिए हैं। अगर आपके बाल काफ़ी ज़्यादा लंबे हैं तो आप प्याज ज़्यादा भी ले सकते हैं। जब आपको इसे यूज़ करना है तभी आप इसे बनाइए, क्योंकि हमने इसमें प्याज ऐड किया है तो इसे हम ज़्यादा देर के लिए बनाकर नहीं रख सकते हैं। मार्केट में काफ़ी अच्छे पैक, शैम्पू, Onion शैम्पू आते हैं, बट उन्होंने काफ़ी चीज़ें उसमें केमिकल डाले होते हैं, जिस वजह से उनकी शेल्फ़ लाइफ काफ़ी ज़्यादा होती है। तो इसे आपको जब यूज़ करना है उसी टाइम आपको इसे बनाकर ही यूज़ करना है। तो देखिए प्याज को भी कद्दूकस करके मैंने इसका सारा रस एलोवेरा में ही मिक्स कर दिया है। इन दोनों चीज़ों को आपको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, एक जेल बन जाएगी। तो देखिए प्याज का रस और एलोवेरा को अच्छी तरह से मिक्स करने से ना ये बिल्कुल एक जेल बन गई है। अब आपको इसे अपने बालों पर लगाना है, स्कैल्प से लगाना स्टार्ट करना है और लेंथ तक लगाना है। जब भी आपको हेयर वॉश करना है तब आप उससे पहले इस जेल का यूज़ कीजिए और कम से कम थर्टी मिनट्स के लिए अपने बालों पर लगा कर रखें। आपके बालों से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। प्याज का रस हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, हेयर से रिलेटेड सभी प्रॉब्लम का सल्यूशन है प्याज का रस। और इससे हमें अगर डैंड्रफ की प्रॉब्लम है ना वो भी ख़त्म होगी। Jashan को बहुत ही ज़्यादा डैंड्रफ हो रहा है, तो मैंने जब से ये जेल लगानी उसके यूज़ की है ना तब से डैंड्रफ की प्रॉब्लम भी ख़त्म हो गई है। तो Jashan के बालों की लेंथ आप देख सकते हैं कि उसके बालों की लेंथ कितनी ज़्यादा लंबी है। इस तरह से स्कैल्प से मैंने लगाना स्टार्ट किया। साथ में ना आपको मसाज भी करनी है, क्योंकि ये जेल है और हमने घर पर बनाई है तो ये थोड़ा मैसी हो सकता है। तो साथ साथ में आपको मसाज भी करनी है ताकि सारी स्कैल्प पर अच्छी तरह से ये वाला मास्क ऑब्जर्व हो जाए। और थर्टी मिनट्स के लिए आपको इसे एज it is छोड़ देना है। उसके बाद आपको हेयर वॉश कर लेना है, जो आपको शैम्पू यूज़ करना है, कंडीशनर यूज़ करना है, इसके बाद आप यूज़ कर सकते हैं। इंस्टेंट आपको रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। जब आप हेयर वॉश करेंगे ना तब आप देखेंगे कि डैंड्रफ भी ख़त्म हो गया है और उसके बाद आपकी हेयर फॉल की प्रॉब्लम भी काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाएगी। तो देखिए गाइज़, इस तरह से ना मैंने ज़्यादातर स्कैल्प पर ही लगाया है, क्योंकि ना Jashan को हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं है और उसके बाल भी काफ़ी ज़्यादा लंबे हैं। सिर्फ़ और सिर्फ उसे डैंड्रफ की प्रॉब्लम है, जिस वजह से मैं उसे ये वाली जेल का यूज़ करती हूँ। आप इसे ज़्यादा भी बना सकते हैं। आप इसमें विटामिन ई का कैप्सूल भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि लेडीज़ को हेयर फॉल की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है, तो आप इसमें विटामिन ई का कैप्सूल भी ऐड कर सकते हैं। और अच्छी तरह से अपने बालों पर स्कैल्प एंड लेंथ पर लगाइए और थर्टी मिनट्स के लिए लगा रहने दें। कुछ दिन के रेगुलर यूज़ से ही आपको बहुत अच्छे वाले रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। थोड़ी सी इसे लगाने के बाद अच्छी तरह से बालों पर मसाज भी करें।
Jashan के बाल ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा लंबे हैं, हेयर फॉल की प्रॉब्लम उसे बिल्कुल भी नहीं है, हेयर से रिलेटेड उसे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, काफ़ी हेल्दी उसके बाल हैं, सिर्फ और सिर्फ उसे डैंड्रफ की प्रॉब्लम है। इसके अलावा उसके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हैं। तो सिर्फ मैंने आपको बताने के लिए ये वाला मास्क बनाया है कि अगर आपको इनमें से कोई भी हेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो आप इसका ज़रूर यूज़ कीजिए। तो देखिए बाद में मैंने इस तरह से Jashan के मसाज भी की है बालों पर। इसके बाद आपको हेयर वॉश कर लेना है। हेयर वॉश के लिए आप कोई भी अच्छा वाला शैम्पू का यूज़ कर सकते हैं, आयुर शैम्पू का यूज़ कर सकते हैं, कंडीशनर भी आप यूज़ कर सकते हैं। इससे आपके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहेंगे। कंडीशनर लगाने से बालों में टेंगल्स बिल्कुल भी नहीं पड़ते हैं, जो भी थोड़े बहुत टेंगल्स होते हैं वो काफ़ी ईजिली रिमूव हो जाते हैं। तो देखिए इस जेल को बनाना काफ़ी ज़्यादा ईजी है। फ्रेश एलोवेरा का अगर आप यूज़ करेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे वाले रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे, नहीं तो आप मार्केट से एलोवेरा लेकर भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए अच्छी तरह से स्कैल्प पर मैंने इस जेल को लगाया है और इसके बाद मैंने थर्टी मिनट्स बाद Jashan को हेयर वॉश करवा दिया है। अच्छी तरह से अपने बालों पर पहले पानी डालिए ताकि जो भी जेल है वो बालों में से निकल जाए। इसके बाद आप बालों पर शैम्पू कीजिए। मैंने आयुर शैम्पू यूज़ किया है Jashan के बालों पर। आयुर शैम्पू से Jashan के बाल काफ़ी ज़्यादा अच्छे रहते हैं, हेल्दी रहते हैं। तो गाइज़ अगर आपको भी हेयर फॉल की प्रॉब्लम है या फिर आपके बालों की लेंथ इंक्रीज़ नहीं हो रही है या फिर न्यू हेयर ग्रोथ नहीं हो रही है या फिर आपको डैंड्रफ की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है हेयर से रिलेटेड, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप इस मास्क का ज़रूर यूज़ कीजिए। दोनों चीज़ें घर पर अवेलेबल होती हैं, कोई भी चीज़ आपको मार्केट से लेने की ज़रूरत नहीं है। रेगुलर अगर आप इस मास्क का यूज़ करेंगे तो आपको काफ़ी अच्छे वाले रिज़ल्ट देखने को मिलेंगे। हेयर से रिलेटेड आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। ज़रूरी नहीं है कि मार्केट से महंगे प्रोडक्ट लेकर ही हम बालों को सही रख सकते हैं। हमारे घर पर ही ऐसी कई चीज़ें होती हैं जिससे हम अपने बालों को काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रख सकते हैं, जैसे कि aloevera gel है, जैसे कि प्याज है, जैसे कि दही है। दही हमारे बालों के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। दही से हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहते हैं। दही का भी आप रेगुलर यूज़ कीजिए। Jashan के बालों पर मैं दही भी लगाती हूँ। दही लगाने से भी डैंड्रफ बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। एज अ कंडीशनर दही वर्क करती है। तो मैं मार्केट वाली चीज़ें बहुत कम यूज़ करती हूँ, किचन की ही चीज़ें मैं ज़्यादा यूज़ करती हूँ। ये ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती हैं बालों के लिए। तो देखिए इसके बाद मैंने Jashan को अच्छी तरह से हेयर वॉश करवाया है आयुर हर्बल शैम्पू के साथ।
और अब मैं उसके बालों पर अच्छी तरह से पानी डाल रही हूँ ताकि जितना भी शैम्पू है वो सारा निकल जाए। मैंने Jashan को कंडीशनर यूज़ नहीं किया, बट आप कंडीशनर का यूज़ ज़रूर करें। कंडीशनर के यूज़ से बाल काफ़ी ज़्यादा अच्छे हो जाते हैं, काफ़ी स्मूथ हो जाते हैं, सिल्की हो जाते हैं। होप गाइज़ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thanks for watching.